नमस्कार जी मिरना में में बताने जारे हूँ यह सच है कि एक चुटकी नमक से आप अपना जीवन बदल सकते हैं जाने कैसे? क्या आप जानते हैं कि एक चुटकी नमक आपके जीवन को बदल सकते हैं? एक चुटकी नमक आके जीवन में चार चांद लगा सकता है जी हाँ, एक चुटकी नमक आके जीवन को रातो रात बदल के लख सकता है सुनने में तो बड़ा अजीव लग रहा होगा क्योंकि जब हमने सुना तो हमें भी लगा और आपको भी लगेगा पर यह सच है नमक से आप अपना जीवन बदा सकते हैं बस आपको इसके लिए स्रिफ खाने के अलावा दूसरे कामों में भी नमक का परियोग करना होगा नमक का इस्तमाल नजर दोश उतारने के लिए भी किया जाता है कि आपको यह आपके परिवार के किसी सदर सको नजर रगिये तो एक चुटकी नमक लेकर दो तीन बार उसके उपर से भुबा कर बाहर फिक दे कहते हैं इससे नजर दोश खतम हो जाती है वास्तु विज्ञान के नुसार शीशे के प्याले में नमक भर कर सचाले और स्नान घर में रखना चाहिए इससे वास्तु दोश दूर होता है इसका करणिया है कि नमक और शीशा दोनों ही रहू की वस्तु है और रहू के नकरात्मक प्रवाव को दूर करने का काम करती है रहू नकरात्मक गुरुजा और कीर किटाणों का भी कारक माना गया है जिन से घर में सुख समरद्धी और स्वास प्रावित होता है शीशे के बरतन में नमक बरकर घर के किसी कोने में रखने से घर में सकारात्म गुर्जा का संचार होता है रहूं केतु की दशा चल रही हो या जब मन में बुरे-बुरे विचार या डर पैदा हो रही हो तब या प्रियों बहुत लाग देता है डली वाला नमक लाल रंग के कपड़े में बान कर घर के मुख्यदार पर लड़काने से घर में किसी बुरी ताकत का परवेश नहीं होता है कारूबार में उनती के लिए अपने वैपारिक प्रतिष्टान के मुख्यदार पर और तिजोरी के उपर नटकाना लाप्रद माना गया है रात को सोते समय पानी में एक चुटकी नमक मिला कर हाथ पै दोने से तनाव दूर होता है और नीद अच्छी आते हैं राव और केतु के अशुप प्रवाव भी इससे दूर होते हैं घर में सकारत्म कुरुजा की भ्रद्धी के लिए रॉक साल्ट लैम रख सकते हैं वस्तु विज्ञान के नुसार या परिवारिक जीवन में आपसी ताल्मेल के साथ ही सुख समरद्धी को बढाने में भी सायक होता है स्वास समंदी मामलू में भी या सकारत्मक परवाव डालता है घर की खुशियां बच्चों से होती हैं बच्चे बिमार हो जाएं तो पूरा घर परशान हो जाता है अपनी इस खुशी को हमेशा बनाये रखने के लिए हवते में एक दिन पानी में चुटकी भर नमक मिलाकर बच्चों को नहलाएं तो नजर दोज से बच्चे बचे रहेंगे और स्वास समंधी परशानी कम होगी धन्यवाद मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें